नमस्कार मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों और साथियों, कुछ दिनों पहले नोटिफिकेशन आया था कि पशु परिचर की भर्ती आ रही है जो बहुत बड़े पदों पर आ रही है, तो इसकी तैयारी कैसे करें। तो मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट पे पोल डाली थी दो दिन पहले कि आपके कोई डाउट हो इस भर्ती संबंधित तो मैं आपको बताऊंगा। तो चार पाँच मिनट का वीडियो रहेगा, आपके काम करेगा, आप इससे देख लीजिए। और जो भी आपके प्रश्न थे वो प्रश्न मैंने यहाँ पे लिखे हैं, उन प्रश्नों का जवाब भी मैं इस वीडियो के अंदर दे दूंगा। तो हम बात करेंगे पशु परिचर भर्ती 2024 जो पहले आई थी, पहले फॉर्म भरवाए गए थे इसके, अभी एक बार और फॉर्म भरवाए जा रहे हैं। ठीक है, पद कितने हैं इसमें, तो पाँच हज़ार नौ सौ चौंतीस पद हैं टोटल, बहुत पद हैं, कम नहीं है ये, अपने के लिए एक सीट चाहिए अपने को सिलेक्शन के लिए। तो पाँच हज़ार नौ सौ चौंतीस पदों पर होगी पशु परिचर भर्ती। ठीक है, योग्यता कितनी है, दसवीं पास, दसवीं पास आप होने चाहिए। ठीक है, वेतन कितना रहेगा, ये क्या फोर्थ ग्रेड वैकेंसी रहेगी, लेकिन सरकारी सरकारी होती है, सरकारी बहुत महत्व आज के ज़माने में। तो सरकारी नौकरी के अंदर लगभग आपको बीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच पर मंथ सैलरी मिलेगी प्रोबेशन खत्म होने के बाद। तो बीस से तीस हज़ार सैलरी रहेगी पर मंथ और अच्छी नौकरी है, फोर्थ ग्रेड है, लेकिन एक बार कहीं ना कहीं आप सेट हो जाओ, उसके बाद आगे बड़े पद की तैयारी करते रहना। ओके, आयु कितनी रहेगी, तो आयु सीमा इसमें अठारह से चालीस वर्ष। आयु सीमा कितनी है, अठारह वर्ष से चालीस वर्ष की आयु सीमा है। गणना कहाँ से की जाएगी, तो आयु की गणना की डेट है एक एक दो हज़ार पच्चीस, यानी एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस से इसकी गणना की जाएगी। तो अठारह चालीस वर्ष खूब उम्र है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आवेदन की तिथि, फॉर्म भरने की तिथि कब से है, तो उन्नीस जनवरी से सत्रह फरवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। उन्नीस जनवरी से सत्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस तक फॉर्म भरे जाएंगे, लगभग एक महीने फॉर्म चलेंगे। ठीक है, हम बात करेंगे पाठ्यक्रम से सिलेबस क्या, तो कुल डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे यानी डेढ़ सौ अंकों का प्रश्न होगा। पार्ट ए और पार्ट बी, पार्ट ए होगा एक सौ पांच प्रश्नों का, कितने, एक सौ पांच प्रश्नों का होगा पार्ट ए, और पार्ट बी होगा पैंतालीस प्रश्नों का, पार्ट बी होगा पैंतालीस प्रश्नों का। पार्ट ए एक सौ पांच प्रश्न किसके आएंगे, इसमें आएगा जीके, मुख्य जीके, जीके में हिस्ट्री आ गया, कल्चर आ गया, ज्योग्राफी आ गया, और आएगी इसमें विज्ञान साइंस आएगी, और आएगी गणित यानी मैथमेटिक्स आएगी। ठीक है, अब आप पूछोगे कि सर नया जीके पढ़ना है पुराना जीके, तो नया जीके आपको पढ़ना है, नई बुकें मार्केट में अवेलेबल हैं, उन जीके को आप पढ़ के, उन जीके को आपको पढ़ना है। पचास जिले हैं वर्तमान में, उस आधार पर प्रश्न पूछा जाएगा, बाकी जो चीज़ें पुरानी वही रहेंगी, बस उस स्थान का नाम चेंज हो जाएगा, वो जिला उसका चेंज हो जाएगा, बाकी चीज़ें वही रहेगी। ठीक है, तो एक सौ पाँच प्रश्न है जिसमें जीके विज्ञान और गणित आएगा, और फायदा इसमें जो साइंस वाले विद्यार्थी हैं, साइंस वाले जो बायो एग्रीकल्चर गणित वाले, उनको ज़्यादा फायदा मिलेगा, क्योंकि पार्ट बी क्या है, पैंतालीस प्रश्नों का विषय का पेपर है। विषय के अंदर जो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट थी, एग्रीकल्चर हो गई, बायोलॉजी हो गई, उनके अच्छी कमांड है, तो उनके बहुत फायदा रहेगा। तो साइंस वालों को सुनहरा मौका नहीं छोड़ना, जो दूसरी पास है उनको फॉर्म बिल्कुल भरना है। बस उम्र अठारह साल होनी चाहिए, ऐसा नहीं ग्यारह बारह में पढ़ रहे हो उम्र ही नहीं हो रही फिर नहीं भर पाओगे, तो उम्र अठारह साल होनी चाहिए। बाकी दूसरी पास है साइंस स्ट्रीम से रहे हुए उनको फॉर्म भरना ही पड़ना बिल्कुल। जो ट्वेल्थ पास आराम से भरो फॉर्म, कोई दिक्कत नहीं, आप आप नए फ्रेशर्स हो, आपका नंबर बिल्कुल आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप एक पद ले सकते हो। तो इसमें विषय आएगी सेकंड, इसमें पशु के प्रश्न आएंगे कि दूध की जैसे गाय की नस्लें कौन सी, भेड़ की नस्लें कौन सी होती है, उनके रोग कौन से होते हैं, ऐसे प्रश्न उसी प्रकार आएंगे। सिलेबस आप एक बार निकाल के अपनी दीवार पर चिपका लेना और उसको टैली कर लेना, आराम से देख लेना। तो पार्ट ए होगा 105 प्रश्न होगा, पार्ट बी होगा 45 प्रश्न होगा। पार्ट ए के अंदर जीके, विज्ञान और गणित आएंगे और पार्ट बी के अंदर विषय का पेपर आएगा, है ना। अब कौन से प्रश्न कौन से पाठ्यक्रम से, यानी कौन से पार्ट से कितने प्रश्न आएंगे निर्धारित नहीं है। इसमें करंट अफेयर्स भी आएगा, नया जीके आएगा, विज्ञान आएगी, गणित आएगी, लेकिन साइंस वालों को ज़्यादा फायदा मिलेगा, ठीक है। अब जीके वाले के पोर्शन के अंदर तो आर्ट्स वालों को फायदा मिलेगा, क्योंकि जीके आर्ट्स वालों को अच्छा रहता है, और जो साइंस बैकग्राउंड से उनको विज्ञान, गणित और विषय में फायदा मिलेगा, तो साइंस वालों को ज़्यादा बेनिफिट रहेगा इसमें, तो आपको तैयारी करनी है, ठीक है। तीन घंटे का पेपर होगा, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, यानी डेढ़ सौ अंकों का पेपर होगा, डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, डेढ़ सौ अंक होंगे, ठीक है। एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग होगी, एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग, ठीक है, यानी चार प्रश्नों पर एक प्रश्न डिलीट हो जाएगा, वही है। और न्यूनतम है चालीस प्रतिशत अंक, यानी पास होना अनिवार्य है। पास अगर आप नहीं होते हो तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं माना जाएगा, ठीक है, फिर सीटें खाली रही तो रहेंगी, ठीक है। अब आपके कुछ प्रश्न थे, बता देता हूँ। पहले आपके प्रश्न था बुक, बुक कौन सी पढ़े, तो बुक मार्केट में अच्छी अच्छी अवेलेबल है। मैं बात करूंगा चटक, सुभाषी चरण सर वाली चटक, और डॉक्टर मुकेश पंचोली सर की भी किताब अच्छी आती है, मुकेश पंचोली सर की वो किताब आप पार्ट बी के लिए, विषय के लिए ले आ सकते हो, ठीक है। पार्ट फर्स्ट में कोई से भी ले आओ कोई दिक्कत नहीं, ये लाओ तो अच्छी बात है, दूसरी आपकी इच्छा तो ला सकते हो। पार्ट बी के लिए चटक मुकेश पंचोली सर की किताब अच्छी आती है, ठीक है, दोनों किताब बता दी। दूसरा प्रश्न था आपको बहुत अच्छा कि third grade, third grade, third grade भाषिक अंचलता का नहीं बात करेंगे। देखिए थर्ड ग्रेड यानी रीट, थर्ड ग्रेड की तैयारी करें या पशु परिचर की। प्रश्न आ रहे थे मेरे बहुत सारे कि सर थर्ड ग्रेड की तैयारी करें या पशु परिचर की, तो फॉर्म आपको लगाना है। इस वैकेंसी का वो फॉर्म लगाना, पाँच हज़ार रुपये आपको नहीं देखने। क्यों? क्योंकि जैसे माना कि रीट की वैकेंसी में एग्जाम तीन चार महीने बाद हो और उसके तीन चार महीने माने पहले हो जाए, कह रहे हैं कि जून जुलाई के अंदर हो जाएंगे, जून या जुलाई के अंदर, तो पहले अगर इससे एग्जाम हो जाए तो फिर आपको तीन महीने मिलेंगे, तो आप इसका एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। अब रीट वालों की जीके, जीके सेम आएगा, है ना, जो साइंस बैकग्राउंड से है, साइंस स्ट्रीम से एल टू से, तो विज्ञान गणित उनके सेम है, कल विषय तो आपको पढ़नी है पैंतालीस प्रश्नों की, तो एक किताब लगे पढ़ सकते हो, तो फॉर्म आपको पढ़ना है। तैयारी मिले आप रीट करो, कोई दिक्कत नहीं, रीट की तैयारी करो, लेकिन इसको आपको फॉर्म भरना, फॉर्म में आपको नहीं चूकना, ठीक है, पहली बात ये, ठीक है। और तैयारी थर्ड, थर्ड ग्रेड की पशु परिचर की, तो मैंने बता दिया जो कॉमन सब्जेक्ट है, जीके हो गया, विज्ञान हो गया, गणित हो गया, जो कॉमन सब्जेक्ट है पढ़ लीजिए। और विषय के कोई टॉपिक कॉमन है, जैसे पशुओं की नस्लें हो गई है ना, पशुओं के रोग हो गए, वो टॉपिक पढ़ लीजिए। जो कॉमन नहीं है उनको भी आप रहने दीजिए मेरे हिसाब से, ओके। दूसरा प्रश्न था आपका कि रीट के साथ पशु परिचर की तैयारी कैसे करें, तो रीट के साथ आपको तैयारी जो कॉमन सब्जेक्ट है उनको लेकर आपको करना है, बाकी इस विषय में जो टॉपिक आपके कॉमन नहीं है, समान नहीं है, उनको आपको नहीं छेड़ना है। बाकी फॉर्म आपको लगाना है, फॉर्म ऐसा नहीं होगा फॉर्म नहीं लगाए, अच्छी भर्ती है, पाँच हज़ार नौ सौ चौंतीस पद हैं और एक सीट आपको लेनी है, और बेरोजगारी आपको कैसे भी करके दूर करनी हो। सकता हो कि एग्जाम पाँच छः महीने एक, एक साल गैप ही आ जाए बीच में, माना कि कहीं कुछ हो जाए क्या पता, कल किसने देखा, तो फिर आपको फायदा मिल जाएगा। आप चार महीने भी अगर आपको मिल जाए तो आप आराम से पशु परिचय निकाल लोगे। तो मेरी तरफ से ऑल the best, और कोई समस्या हो मेरे कमेंट कर सकते हो, ठीक है, धन्यवाद।